हेलो फ्रेंड्स, आज फिर मैं लेकर आई हूँ kitchen की कुछ खास टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
मैं हूँ माला और Mala kitchen studio में आपका स्वागत है। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चलो वीडियो शुरू करते हैं।
तो क्या फ्रेंड, आपने कभी दूध के अंदर ऐसे कटोरी रखी है? अगर नहीं रखी है तो अब से रखना शुरू कीजिए। चलिए मैं आपको बताती हूँ। जब कभी भी आप दूध वगैरह उबालें तो इस कटोरी को इस दूध के अंदर रख दें। इससे क्या होगा कि दूध जो है आपका निकल के बाहर नहीं आएगा और ना ही कभी वेस्ट होगा। तो ये है बेस्ट टिप। और दूसरी टिप ये इसके साथ ही मैं बता देती हूँ कि जो ये दूध के किनारे हैं ना, यहाँ पर आप घी या तेल लगा दीजिए, उससे भी आपका दूध बाहर निकल कर नहीं आएगा और वो अच्छे से उबल भी जाएगा और नीचे ही रहेगा। और आपको एक बात बताती हूँ इसके साथ ही तीसरी टिप, जब दूध हमारा उबल जाता है तो क्या होता है कि हम उसको ढक के रख देते हैं, लेकिन कभी-कभार क्या होता है कि बिल्लियाँ वगैरह आ जाती हैं और वो दूध हमारा चट कर जाती है, पी जाती है। तो जब कभी भी आप ऐसे दूध को ढक के रखें तो उसके ऊपर कुछ भारी सी चीज़ रख दीजिए। देखिए मैंने यहाँ पर ये चिमटा लिया है, आप इसकी जगह कुछ और भी भारी सी चीज़ रख दीजिए। इससे क्या होगा कि हमारा जो दूध है वो सेफ भी रहेगा। अगर ये टिप पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, अक्सर हम क्या करते हैं, जब हमारा आटा बच जाता है तो उसे हम ऐसे बॉक्स में रखकर फ्रिज में रख देते हैं और जब नेक्स्ट टाइम हमें रोटी बनानी होती है तो हम फ्रिज में से जब उसे निकालते हैं तो वो हमें टाइट मिलता है और उसकी रोटी भी अच्छे से नहीं बन पाती है। तो हम चाहते हैं कि वो आटा जल्दी से जल्दी सॉफ्ट हो जाए। तो इसके लिए मैं आपको एक टिप बताती हूँ। जब कभी भी आप खाना बना लें, जैसे यहाँ पे मैंने ये चावल बनाए हैं और ये देखिए अभी भी इसमें से स्टीम निकल रही है, तो आप क्या कीजिए, जब ऐसे चावल वगैरह बना लें तो आप इस आटे को इसके अंदर इस तरह से रख दीजिए, इसको ढक दीजिए। तो थोड़ी देर के बाद क्या होगा मैं आपको दिखाती हूँ। ये आटा जो है ना हमारा, ये देखिए ये आटा जो हमारा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है और इससे अब रोटी भी अच्छी बनकर आएगी। तो यहाँ पर तो मैंने आटा यूज़ किया है, आप इसकी जगह सब्जी वगैरह जो फ्रिज में रखी होती है उनको भी इस तरह से गर्म कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये टिप आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, ये बहुत ही यूज़फुल टिप है, इसको एक बार ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो चलते अपने नेक्स्ट टिप की ओर। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट टिप हमारी इस तरह की बोतल को लेकर है। अक्सर हमारे घर में ऐसी बोतलें आती रहती है और हम उन्हें बेकार समझकर, यूज़लेस समझकर फेंक देते हैं, थ्रो कर देते हैं। तो आज मैं आपको इसकी एक टिप बताती हूँ, ये बहुत ही यूज़फुल रहेगी आपके लिए। तो आगे से आप भी ऐसी बोतलों को फेंकें ना। तो आपको क्या करना है, यहाँ से ऊपर वाले पार्ट से इसको काट लेना। हाँ देखिए मैंने यहाँ पे चाकू गर्म कर लिया, अब इसे मैं काट लूँगी। अब इसको मैं कैंची से काटूंगी। यहाँ से देखिए मैंने ये इसका ये ऊपर वाला पार्ट निकाल लिया है। अब इसका क्या यूज़ करेंगे मैं आपको बताती हूँ।
तो फ्रेंड्स, अब क्या होता है कि जब कभी हम ऐसे डब्बी के अंदर ऑयल वगैरह डालते हैं तो जो ऑयल होता है बाहर गिर जाता है, वो वेस्ट हो जाता है। तो आज मैं आपको एक टिप बताती हूँ, आपको नेक्स्ट टाइम से क्या करना है। तो ये जो बोतल का हमने ऊपर वाला पार्ट काटा है ना, इसको इस तरह से इसके अंदर लगा देंगे। जो ऑयल है अब इसमें डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा जो भी ऊपर वाला पार्ट है वो एक कीप का काम करेगा और इससे ऑयल भी हमारा बाहर नहीं निकलेगा और आसानी से इसके अंदर आ भी जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये टिप आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको भी लाइक कीजिएगा। तो चलते अपने नेक्स्ट टिप की ओर। नेक्स्ट टिप हमारी इस तरह कैंची को लेकर है। तो अक्सर फ्रेंड्स क्या होता है कि ये कैंची हमारे घर में और kitchen में बार बार यूज़ होती रहती है, जिससे कि इसकी जो ये धार है वो कम होती चली जाती है और हम कैंची वाले को इंतज़ार करते रहते हैं धार वाले का कि वो आएगा और उससे हम कैंची की धार तेज़ कराएंगे। तो आज मैं आपको एक ऐसी टिप बताती हूँ जिससे कि आप घर पर ही इस कैंची की धार को तेज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप क्या कीजिए, आप ले लीजिए ऐसा स्क्रबर। जी हाँ, ये मैंने नया स्क्रबर लिया है। और तो आपको क्या करना है, इस स्क्रबर को इस तरह से इसके एक पार्ट पर रगड़ना है और आपको और आपको ये पाँच से छः मिनट तक रगड़ते ही रहना है। तो, तो देखिएगा फ्रेंड्स, थोड़ी देर तो देखिएगा फ्रेंड्स, ये जो है हमारी कैंची की जो ये साइड है ये तेज़ हो जाएगी। ये आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए रगड़ने से अगर आप इसको बार-बार ऐसे ही चार पांच बार करते हैं तो और भी तेज़ हो जाएगी। तो यहाँ पर ये मैंने कैंची की धार तेज़ की है। इसी तरह मैं आपको नाइफ़ की भी, चाकू की भी धार तेज़ करके दिखाती हूँ। यहाँ देखिए, ये मैंने लिया है चाकू और आपको मैं इसके ऊपर भी धार करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने स्क्रबर ले लिया और इसको भी कर लिया है। तो I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की ओर। तो फ्रेंड्स, क्या आपने कभी सिलबट्टे के ऊपर ऐसे स्क्रबर रखकर उसके ऊपर पानी डाला है? नहीं डाला तो आज से डालना शुरू कर दीजिए, क्योंकि मैं आपको एक ऐसी टिप बताने वाली हूँ जो आपके बहुत काम आने वाली है। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही है हमारा जो ये सिलबट्टा होता है वो कुछ ही दिनों के बाद उसके जो ये होल्स होते हैं वो बंद हो जाते हैं, बिल्कुल ही इस पर कुछ भी पीसा नहीं जाता। तो आज मैं आपको एक टिप बताती हूँ। तो नेक्स्ट टाइम से आप क्या कीजिए, आपको लेना है ऐसे एक दिया। ये जी हाँ, आप ऐसे मिट्टी का कोई दिया ले लीजिए और उसको इस तरह से इस सिलबट्टे के ऊपर रखकर और आपको क्या करना है, इसके बाद अच्छे से इसको घिस लेना, सारी जगह मिट्टी लगा देनी है। और अब लेना है ऐसे ये स्क्रबर और इस स्टील वाले स्क्रबर को हमें इसके ऊपर रगड़ देना है अच्छी तरह से। और अब मैं आपको इसको वॉश करके दिखाती हूँ तो इसका क्या रिज़ल्ट आता है। देखिए, ये देखिए हमारा जो ये है पूरा तरह से साफ़ हो गया है। अगर इस टिप को आप एक दो बार यूज़ करेंगे तो आपकी जो ये होल्स है ना पूरी अच्छी तरह से खुल जाएंगे और इस पर जो भी कुछ भी आप पीसोगे वो बहुत अच्छी तरह से पीसा भी जाएगा। तो अगर ये टिप आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की ओर।
तो फ्रेंड्स, क्या आप भी प्याज के छिलकों को फेंक देते हैं? तो नेक्स्ट टाइम से आप ऐसे प्याज के छिलकों को फेंकें ना। मैं बताती हूँ इसकी एक बेस्ट टिप जो आपके बहुत ही काम आएगी। तो आप क्या कीजिए, ऐसे प्याज के छिलकों को लीजिए और उन्हें गर्म कर लीजिए पानी के अंदर। और अब इसके अंदर डालेंगे हम एक चम्मच विनेगर और एक चम्मच सोडा। ये देखिए यहाँ पे कैसे रिएक्शन करा है ना इन्होंने। अब इसके अंदर मैं डालूँगी थोड़ा सा डिटर्जेंट पाउडर और इसको अच्छे से उबाल लेंगे, इस पानी को अच्छे से उबाल लेंगे। ये देखिए जब तक ये पानी थोड़ा कम ना हो जाए हमें तब तक इसको उबालना है। अब ये हमारा पानी उबल गया है अच्छे से और इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब मैं इसको ठंडा करने के लिए रख दूँगी और इससे पहले क्या करूँगी, मैं इसको एक बर्तन में छान लेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने बर्तन में छान लिया है। तो यहाँ मैंने कढ़ाई लिया, उसमें थोड़ा पानी डाल लिया है और ये जो और ये जो बर्तन है ना जिसमें मैंने ये छाना है पानी, अब इसको मैं इसमें ठंडा करने के लिए छोड़ दूँ। और अब क्या कीजिए, आप लीजिए ऐसी बोतल। तो आपके घर में तो आती ही रहती है ऐसी बोतल और ये हम फेंक भी देते हैं, तो इसका मैं एक यूज़ भी बताती हूँ। तो आप क्या कीजिए, इस बोतल के जो ऊपर वाला ढक्कन, इसके अंदर छोटे छोटे होल कर लीजिए। तो ये देखिए मैं यहाँ पर चाकू को गर्म करके इसके छोटे छोटे होल कर लूँगी। ये जो प्याज का पानी है हमारा ठंडा हो चुका है। अब इस पानी को इस बोतल के अंदर मैं भर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं बताती हूँ इसको कैसे यूज़ करना है। तो आप क्या कीजिए, रात को जब भी आप सोने जाएं उससे पहले इसको वहाँ पर थोड़ा सा छिड़क दीजिए। ये देखिए बोतल से मैं स्प्रे कर रही हूँ।
इसको बाथरूम में भी, जो हमारी बाथरूम की नाली है ना, उसके ऊपर भी डाल दूँगी। फ्रेंड्स, इसके पानी से क्या होगा कि जो प्याज की स्मेल वगैरह इसके अंदर है, बेकिंग सोडा, उससे जो कीड़े मकोड़े हैं, कॉकरोच वगैरह, वो बाहर आएंगे नहीं और वो वहीं पे मर जाएंगे। तो ये जो है घर में बनाया हुआ देसी जुगाड़ है, इसको एक बार ज़रूर फॉलो कीजिएगा। तो आई होप फ्रेंड्स आज की टिप्स आपको पसंद आई होगी। कौन सी टिप आपको सबसे अच्छी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी ही यूज़फुल टिप में। तो thank you for watching, bye bye friends.